Hello and welcome to your favourite channel Braino Solution. देखो क्वेश्चन नंबर थ्री 10.3 में ये कह रहे हैं कि तुम्हारे पास दो सर्कल है, एक ये बड़ा वाला सर्कल है, एक छोटा सर्कल है, ठीक है। इनकी ये कॉमन कॉर्ड है ए बी, ठीक। तो ये कह रहे हैं अगर मैं इस कॉमन कॉर्ड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाती हूँ तो इनका सेंटर इसी लाइन पे लाई करता है, ये आपको प्रूफ करना है, ठीक है। इस पॉइंट को मानो तुम ई, ठीक है। तो बच्चों देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको क्या प्रूफ करना है, we have to prove here angle O E A is equal to angle O E B जो 90 डिग्री है। आपको ये प्रूफ करना है। सपोज this is angle 3, ठीक है, 90 डिग्री को निकालो, और ये है दिस एंगल इज 4, ये आपको प्रूफ करना है angle three angle angle 3 is equal to angle 4, ये 90 डिग्री के इक्वल है। ये तो परपेंडिकुलर के लिए हुआ, ये भी आपको प्रूफ करना है, ये बाइसेक्टर है, मतलब A E equal to E B है, ठीक है। ये दो चीज़ आपको प्रूफ करनी है, ठीक है। तो देखो बच्चों हम क्या कर सकते हैं, हम बड़ा वाला पहले ट्राइंगल लेते हैं, है ना। अभी हम छोटा वाला ट्राइंगल नहीं ले रहे, हम बड़ा ट्राइंगल लेते हैं। In triangle A O P and triangle B O P, बड़े वाले जो दो ट्राइंगल्स हैं, यहाँ पर देखो बच्चों O A equal to O B है, क्यों है? क्योंकि ये रेडियस है, ठीक है। दूसरी बात देखो, ये इसके A P equal to P B है, ये क्यों है? अगेन ये इस सर्कल, दूसरे वाले सर्कल का रेडियस है, ठीक। फिर हमारा O P equal to O P है, ये क्यों है? ये बच्चों कॉमन है दोनों ट्राइंगल्स में, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं the triangle A O P is congruent to triangle B O P, बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से बच्चों मैं कह सकती हूँ ये एंगल 1 ले लो, ये angle 2, angle 1 is equal to angle 2 by C P C T, ठीक है, क्लियर है। अब तुम छोटे वाले ट्राइंगल्स में आ जाओ। In triangle A O E and triangle B O E, यहाँ अच्छा ये किससे हुआ है? ये हुआ है तुम्हारा एस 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 से कॉन्ग्रेंट। हमेशा लिखा करो कौन सी उससे हुआ है, प्रॉपर्टी से, ठीक है। अब तुम छोटे वाले ट्राइंगल्स में आ जाओ। यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पर O A equal to O B है, क्यों? क्योंकि ये रेडियस है, ठीक है, ये तुम्हारा साइड हो गया, ठीक। फिर आगे आओ, angle 1 is equal to angle 2, ये तुमने ऊपर प्रूफ करा है, ये तुम्हारा एंगल हो गया, ठीक है। फिर और क्या है तुम्हारे पास, यहाँ पर है O E equal to O E, ये तुम्हारे पास कॉमन है, ठीक है। तो बच्चों प्रूव्ड अबव, ठीक है, रीज़न दे दिया करो क्यों हो रहा है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं therefore triangle A O E is congruent to triangle B O E, congruent हो गए। फिर अगर दो चीज़ें कॉन्ग्रेंट होती है तो हम क्या कह सकते हैं कि क्या होगा कि ये angle, angle 3 is equal to angle 4 होगा, एंगल 3 एंगल 4 के इक्वल होगा। ठीक है बच्चों, लेकिन हमें पता है ये लीनियर पेयर बना रहे हैं, मतलब एंगल 4 3 प्लस एंगल 4 कितना होगा, 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि they are forming a linear pair. ठीक है, यहाँ से मैं कह सकती हूँ twice of angle 3 is equal to twice of angle 4 is equal to 180, है कि नहीं? तो यहाँ से तुम्हारा angle 3 is equal to angle 4 is equal to 90 degrees आ जाएगा। ठीक है, बाय, है ना, ये 90 डिग्री आ गया। दूसरा तुम्हें क्या प्रूफ करना है, A E equal to E B. वो कैसे प्रूफ होगा बच्चों, जब दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रेंट है तो A E equal to E B by C P C T. ठीक है, क्लियर है। यहाँ पे हमने दोनों एंगल्स को 90 प्रूफ कर दिया, यहाँ पर ये इसकी इक्वल होगा बाय सी पी सी टी। तो ठीक है, ये हमने प्रूफ कर दिया। ठीक है, thank you for watching BRAINO SOLUTIONS.